हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा 7वीं गणित की प्रश्नावली 12.4 में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली 12.4। तो आइए प्रश्न संख्या 1 को पढ़ते हैं। बराबर लंबाई के रेखाखंडों से बनाए गए अंकों के पैटर्न को देखिए। आप रेखाखंडों से बने हुए इस प्रकार के अंकों को इलेक्ट्रॉनिक घड़ियों या कैलकुलेटरों पर देख सकते हैं। यहाँ पर हमें कुछ संख्याएं दी हुई हैं। यहाँ पर 6 है, यहाँ पर 2 बार 6 लिखा हुआ है, यहाँ पर 3 बार 6 लिखा हुआ है। तो यहाँ पर इस तरह की जो ये संख्याएं हैं बच्चों, ये आपने कैलकुलेटर में या घड़ियों के ऊपर जो डिजिटल होती है उनके अंदर देखा, इस तरह के अंक लिखे हुए आपने देखे होंगे। यहाँ पर ये 4 है, फिर 4 को 2 बार लिखा गया है, 4 को 3 बार लिखा गया है। यहाँ पर 8 है, 8 को 1 बार लिखा गया है, 2 बार, यहाँ पर 8 को 3 बार लिखा गया है। आगे यहाँ पर हमें ये व्यंजक दिया हुआ है। तो यहाँ पर बच्चों इसके नीचे लिखा हुआ 6, इसका मतलब ये है ये 6 अंक को बनाने के लिए 6 रेखाखंडों की जरूरत पड़ी है। 1, 2, 3, 4, 5 और 6। आप एक तरह से ये समझ सकते हैं कि 6 जो माचिस की तिल्ली होती हैं उन 6 तिल्लियों को जोड़ करके ये अंक बनाया है, ये समझ सकते हैं आप। इसी प्रकार यहाँ पर इस अंक दो अंकों को बनाने के लिए 11 तिलियों की आवश्यकता पड़ी है हमें। यहाँ पर हमने रेखाखंडों को एक तरह से समझाने के लिए तिलियाँ मान लिया है, माचिस की तिलियाँ। यहाँ पर 6 तिल्ली या 6 रेखाखंड कह सकते हैं हम। यहाँ पर इनको बनाने के लिए 16 रेखाखंडों की या मान लो कि 16 माचिस की तिलियों की जरूरत पड़ी है। इसी प्रकार आगे दे रखा है ये 21। आगे हम जब 4 बनाएंगे, इस तरह के हम जब 4 यहाँ पर अंक बनाएंगे, 6 को 4 बार लिखेंगे तो हमें 21 रेखाखंड या 21 तिलियों की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हमें एक व्यंजक दिया हुआ है पाँच एन जमा एक इसके लिए, ए पार्ट के लिए। यहाँ पर जो हमारे पास एन है वो क्या है, अंकों की संख्या। अगर आपने 6 को एक बार लिखा है तो यहाँ पर एन का मान हो जाएगा हमारे लिए 1, क्योंकि एन है यहाँ पर अंकों की संख्या कि अंक आपने कितने बनाए हैं, 1, 2 या 3 या 4। यहाँ पर हमने 6 अंक को एक बार बनाया है तो एन का मान हो जाएगा 1। तो 5 की गुणा में एन का मान रखेंगे हम 1 जमा 1, यानी 6 तिलियों की या 6 रेखाखंडों की हमें जरूरत पड़ी है। समझना इसको ध्यान से बच्चों। यहाँ पर जो ये व्यंजक है, ये व्यंजक क्या दर्शा रहा है, ये व्यंजक बता रहा है रेखाखंडों की संख्या या एक तरह से मान लो कि तिलियों की संख्या।
इस छः को बनाने के लिए हमें पाँच एन जमा एक रेखाखंडों की ज़रूरत पड़ी है, जहाँ पर एन का मान क्या होगा? एक, क्योंकि छः अंक कितनी बार है यहाँ पर? एक बार। तो पाँच गुणा एक जमा एक छः आएगा। आगे है, यहाँ पर छः दो बार है तो एन का मान हो जाएगा दो, क्योंकि अंकों की संख्या होगी दो। पाँच गुणा दो दस जमा एक ग्यारह, यहाँ पर ग्यारह, यहाँ पर ये ग्यारह तिलियाँ या ग्यारह रेखाखंडों से ये दोनों संख्याएँ बनी हैं। इसी प्रकार यहाँ पर तीन बनाई गई हैं, तीन संख्या यहाँ पर, अंकों की संख्या कितनी है? तीन। एन का मान कितना हो जाएगा? तीन। पाँच गुणा तीन पंद्रह जमा एक सोलह। तो यहाँ पर इनको बनाने के लिए सोलह रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी। इसी प्रकार से नीचे वाले में है, इसी प्रकार से इसके अंदर है। आगे पढ़ते हैं, यदि बनाए गए अंकों की संख्या n ली जाए, मैंने आपको बता दिया पहले, यहाँ पर n क्या है? n है यहाँ पर अंकों की संख्या के अंक आपने कितने लिखे हैं, छह को एक बार लिखा या दो बार या तीन बार, चार को एक बार लिखा, दो बार, तीन बार या चार बार। इसी प्रकार आठ को एक बार लिखा, दो बार या तीन बार। एन यहाँ पर अंकों की संख्या है। तो उसके लिए आवश्यक रेखाखंडों को की संख्या दर्शाने वाला बीजीय व्यंजक, तो पीछे बीजीय व्यंजक था जो पांच एन जमा एक, वो क्या था? वो बीजीय व्यंजक हमारे पास था रेखाखंडों को दर्शाने वाला, ठीक है, पैटर्न के दाईं ओर लिखा गया है, ठीक है। आगे है छः चार आठ के प्रकार के, यानी छः अंक, चार अंक और आठ अंक जो थे पीछे, उनके प्रकार के अगर पाँच, दस और सौ अंक को बनाने के लिए कितने रेखाखंडों की आवश्यकता पड़ेगी। तो वहां पीछे सवाल में हमें दिया हुआ था छह अंक को एक बार बनाने के लिए छह रेखाखंडों की जरूरत थी, छह अंक को दो बार बनाने के लिए ग्यारह रेखाखंडों की जरूरत थी, और छह अंक को तीन बार बनाने के लिए हमें सोलह रेखाखंडों की जरूरत थी। तो इसी प्रकार पाँच बार बनाएंगे हम और दस बार बनाएंगे और सौ बार बनाएंगे प्रत्येक को, तो कितने रेखाखंडों की जरूरत हमें पड़ेगी ये बताना है इसके अंदर सिंपली। तो आइए इसको करते हैं। यहाँ पर मैंने लिख लिया है अंक छः है, चार है और आठ है। अंकों की संख्या यानी पाँच बार बनाने के लिए कितने रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी। इसी प्रकार दस बार, छः को दस बार लिखने के लिए, दस बार बनाने के लिए हमें कितने रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी। इसी प्रकार सौ बार लिखने के लिए कितने रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी। इसी प्रकार चार के लिए पाँच बार लिखें उसको, दस बार लिखें, सौ बार लिखें, तो कितने रेखाखंडों की जरूरत हमें पड़ेगी। इसी प्रकार आठ के लिए है, उसको पाँच बार लिखने के लिए या पाँच बार बनाने के लिए कह सकते हैं हम, दस बार बनाने के लिए और सौ बार बनाने के लिए कितने रेखाखंडों की या कितनी माचिस की तिलियों की जरूरत पड़ेगी वो हमें बताना है। यहाँ पर ये मैंने व्यंजक दे रखे हैं जो किसको निरूपित कर रहे हैं। यहाँ पर ये जो व्यंजक है ये निरूपित करता है रेखाखंडों की संख्या को, और यहाँ पर जो एन है वो निरूपित कर रहा है, एन का मतलब यहाँ पर है अंकों की संख्या, कि अंक को आपने एक बार लिखना है, पांच बार लिखना है या दस बार या सौ बार, वो यहाँ पर एन है।
और पाँच एन जमा एक है रेखाखंडों की संख्या। इसको हल करते हैं, पहला पार्ट करते हैं हम ए पार्ट। हमें छह अंक को पाँच बार लिखना है, छह अंक को हमें पाँच बार लिखना है। समझिए इसको, जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ ये छः एक दो, इस तरह से अगर हम इसको छः को लिखेंगे हम पाँच बार इसको, तो यहाँ पर कितने रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी ये बताया गया है इसके अंदर। ठीक है, समझाने के लिए था आपको ये। तो यहाँ पर देखिए एन का मान हम क्या रख देंगे, पाँच, जहाँ पर एन है वहाँ रख देंगे पाँच, तो पाँच गुणा पाँच जमा एक, पच्चीस और एक छब्बीस। तो पाँच बार लिखने के लिए या पाँच बार छः को बनाने के लिए हमें छब्बीस रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी। अब इसी छः को अगर हमें दस बार लिखना है, एन का मान हम ले लेंगे अब यहाँ पर दस जमा एक, पचास जमा एक इक्यावन, तो इक्यावन रेखाखंडों की या इक्यावन माचिस की तिलियों की हमें जरूरत पड़ेगी। अभी इसी छः अंक को अगर सौ बार लिखना है तो कितने रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी, उसके लिए एन का मान क्या लेंगे यहाँ पर सौ, पाँच गुणा सौ जमा एक। इस तरह से आपने एन का मान पाँच, दस और सौ लेकर के इस व्यंजक में रख के हम रेखाखंडों की संख्या आसानी से निकाल सकते हैं। अगला पार्ट है, चार को अगर हम पाँच बार लिखें तो हमें कितने रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी, तो यहाँ पर एन का मान क्या हो जाएगा इस व्यंजक के अंदर, इसके लिए व्यंजक दिया हमें तीन एन जमा एक, तो तीन गुणा पाँच जमा एक, पंद्रह जमा एक सोलह, तो पाँच बार लिखने के लिए हमें सोलह रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी। फिर दस बार लिखने के लिए रखो यहाँ पर एन का मान दस, इकतीस। फिर सौ बार लिखने के लिए चार को यहाँ पर एन का मान सौ लिख दो, तीन गुणा सौ जमा एक, तीन सौ एक। फिर है आठ को पाँच बार लिखने के लिए, तो यहाँ पर एन का मान क्या रख दोगे, पाँच गुणा, क्योंकि इसके लिए व्यंजक है पाँच एन जमा दो, पाँच गुणा पाँच जमा दो, पच्चीस और दो सत्ताईस। फिर है दस बार लिखने के लिए एन का मान दस रख देंगे, सॉरी दो है यहाँ पर, पाँच गुणा दस पचास और दो बावन। फिर है सौ बार लिखने के लिए एन का मान सौ रख देंगे, पाँच गुणा सौ जमा दो, पाँच सौ दो। तो इस प्रकार हम एन का मान रख करके बारी बारी से रेखाखंडों की संख्या आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको सिर्फ ये समझना है कि ये जो व्यंजक है, ये व्यंजक दर्शा रहा है रेखाखंडों की संख्या को, और यहाँ पर जो एन है वो दर्शाता है या वो निरूपित करता है अंकों की संख्या को, कि आपने अंक को कितनी बार लिखना है। तो ये सिंपल सा इसके अंदर था, इसको समझ के आप आराम से रेखाखंडों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं।
प्रश्न संख्या दो है, संख्या पैटर्नों की निम्नलिखित सारणी को पूरा करने के लिए दिए हुए बीजीय व्यंजकों का प्रयोग कीजिए। पाँच पार्ट हैं। पहले पार्ट के लिए बीजीय व्यंजक ये है, इसका पहला पद दिया हुआ है एक है, दूसरा पद तीन है, तीसरा पाँच है, दसवां पद इसका उन्नीस है और हमें सौवां पद बताना है। सेकंड पार्ट में बीजीय व्यंजक ये है, पहला पद ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है, पांचवा बताना है, फिर दसवां और फिर सौवां। इसी प्रकार तीसरे पार्ट के अंदर इस व्यंजक के लिए हमें पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा पद दिए हुए हैं, हमें पांचवा, दसवां और सौवां पद बताना है। तो देखो, समझो इसको बच्चों कैसे करना है। यहाँ पर देखो आप, जब हमारे पास पद पहला है तो उसके लिए n का मान हम एक रख के देखेंगे। तो यहाँ पर रखो पहले पद के लिए n का मान एक, दो गुणा एक दो, दो घटा एक एक, एक आएगा। N का मान रखो दूसरे पद के लिए दो, दो गुणा दो चार घटा एक तीन, तीन आएगा। तीसरे पद के लिए n का मान रखो तीन, दो गुणा तीन छः, छः घटा एक पाँच। यानी कि प्रत्येक के अंदर क्या है, आप देखोगे कि जो पद हमें दिए हुए हैं वो पद कैसे निकले हुए हैं। वो पद है कि पहले पद के लिए n का मान एक रख दो, दूसरे पद के लिए n का मान दो रख दो, तीसरे पद के लिए n का मान तीन, चौथे पद के लिए n का मान चार, प्रत्येक व्यंजक के अंदर। इसी प्रकार पांचवें पद के लिए n का मान पाँच हो जाएगा, दसवें पद के लिए n का मान दस हो जाएगा और सौवें पद के लिए n का मान सौ हो जाएगा। वो रख करके आप सभी को आराम से निकाल सकते हैं और इस सारणी को पूरा कर सकते हैं। तो आइए एक एक पार्ट को हम करते हैं। अलग अलग पार्ट्स के लिए अलग अलग व्यंजक हैं और सभी व्यंजकों के लिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा पद हमें दिया हुआ है। पांचवा, दसवां और सौवां पद हमें निकालना है। पहला पार्ट देखिए, यहाँ पर पांचवा पद दिया हुआ है, हमें सौवां पद बताना, दसवां भी दे रखा है। पहले पद के लिए n का मान एक हो जाएगा, दूसरे के लिए दो, तीसरे के लिए तीन, चौथे के लिए चार, पांचवें के लिए पाँच। तो यहाँ पर हमें बताना है पहले पार्ट में सौवां पद, तो यहाँ पर n का मान क्या हो जाएगा सौ। इसके अंदर रख देंगे हम n का मान सौ, तो दो गुणा सौ, क्योंकि n का मान क्या हो जाएगा सौ, सौवें पद के लिए n का मान सौ होगा, घटा एक, दो सौ घटा एक, एक सौ निन्यानवे, इस तरह निकाल लेंगे। दूसरे पार्ट में पांचवा पद निकालना है, पांचवें पद के लिए n का मान क्या हो जाएगा पाँच, इसके अंदर, इस व्यंजक के अंदर n का मान पाँच रख देंगे। यहाँ पर n का मान पाँच रखो, तीन गुणा पाँच जमा दो, तीन गुणा पाँच पंद्रह, पंद्रह जमा दो सत्रह, तो इसका पांचवा पद हो जाएगा सत्रह। दसवां निकालना है, n का मान दस रख दो, तीन गुणा दस जमा दो, तीस, तीस जमा दो बत्तीस। सौवां पद निकालना है, एन का मान यहाँ पर सौ रख दो, तीन गुणा सौ जमा दो, तीन सौ जमा दो, तीन सौ दो, तो सौवां पद हो जाएगा तीन सौ दो। अगले में देखो तीसरे पार्ट में इसके लिए व्यंजक है चार एन जमा एक, यहाँ पर एन का मान हमें रखना है पाँच, क्योंकि पांचवा पद निकाल रहे हैं हम, तो चार एन जमा एक में रखो एन का मान पाँच, चार गुणा पाँच जमा एक, बीस जमा एक, इक्कीस। दसवें पद के लिए एन का मान यहीं पे रखो दस, चार गुणा दस जमा एक, चालीस जमा एक, इकतालीस। सौवें पद के लिए एन का मान क्या रखोगे यहाँ पर सौ, चार गुणा सौ जमा एक, चार सौ जमा एक, चार सौ एक हो जाएगा। बड़ा सिंपल है। चौथे पार्ट में पांचवें पद के लिए यहाँ पर एन का मान पाँच रखो, सात गुणा पाँच जमा बीस, पैंतीस जमा बीस, पचपन। दसवें पद के लिए यहाँ पर एन का मान क्या रखेंगे दस, सात गुणा दस जमा बीस, सत्तर जमा बीस, नब्बे। सौवें पद के लिए एन का मान क्या रखेंगे सौ, सात गुणा सौ जमा बीस, सात सौ जमा बीस, सात सौ बीस। पांचवें पार्ट में इस व्यंजक के लिए एन का मान क्या रखेंगे पांचवें पद के लिए पाँच, तो पाँच का वर्ग जमा एक, पाँच का वर्ग पच्चीस जमा एक, छब्बीस। दसवें पद के लिए एन का मान क्या रखेंगे दस, दस का वर्ग जमा एक, दस का वर्ग सौ, सौ जमा एक, एक सौ एक। सौवां पद हमें दिया हुआ है पहले से ही, हमें नहीं निकालना, दिया हुआ है ये, फिर भी आप चेक करना हो तो चेक कर सकते हो। सौवें पद के लिए एन का मान क्या हो जाएगा यहाँ पर सौ, तो सौ का वर्ग जमा एक, सौ का वर्ग क्या होगा सौ गुणा सौ, ये हो जाएगा दस हजार, दस हजार जमा एक, दस हजार एक, दस हजार एक दिया हुआ है पहले ही। तो बच्चों बहुत ही सिंपल है, सिर्फ आपने ध्यान ये रखना है इस प्रश्न के अंदर कि जो पद भी आपको निकालना है, जो सा पद भी, जो भी पद आपको निकालना है, एन का मान वही रख देंगे उस व्यंजक के अंदर। आपने निकालना है पांचवा पद तो उस व्यंजक में एन का मान पाँच रख दो। आपको निकालना है दसवां पद तो एन का मान दस रख दो। आपको निकालना है सौवां पद तो एन का मान सौ रख दो। यहाँ पर जो व्यंजक के अंदर एन है वो किसको निरूपित करता है, वो पद की संख्या को, पद को, पद के क्रम को, कौन सा पद है वो, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस प्रकार से। तो जो पद आपको निकालना हो एन का मान वही रख देंगे, आपके पास वो पद आ जाएगा। तो बच्चों ये प्रश्नावली यहाँ पर समाप्त होती है। वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, धन्यवाद।